नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड विधानसभा स्थापना दिवस पर बीस सपूतों को मिला सम्मान। झारखंड विधानसभा के इक्कीसवें स्थापना दिवस पर कोरोना टीकाकरण में उत्कृष्ट कार्य करने वाले पूर्वी सिंहभूम के उपायुक्त सूरज कुमार, रांची के उपायुक्त छवि रंजन और रामगढ़ उपायुक्त माधवी मिश्रा को मोमेंटम एवं प्रशस्ति पत्र देकर सम्मानित किया गया। इस मौके पर झारखंड की तीरंदाज कोमोलिका बारी, अंकिता भगत और क्रिकेटर इंद्रानी राय को भी सम्मानित किया गया। बता दें, झारखंड के वीर सपूतों को भी मरणोपरांत सम्मान दिया गया। झारखंड विधानसभा के इक्कीसवीं वर्षगांठ पर राज्यपाल रमेश बैस ने कहा कि विधानसभा की कार्यवाही से आम जनता को काफ़ी अपेक्षाएं रहती है। आज का दिन एक तरफ विधानसभा की उपलब्धियों पर प्रसन्नता व्यक्त करने के साथ ही दूसरी ओर उन कमियों, नीतियों और कार्य पद्धतियों पर मंथन एवं चिंतन करने का अवसर है, जिससे कि कैसे हम और भी बेहतर ढंग से काम करें। झारखंड में आने वाले तीन से चार दिनों में रात के तापमान में धीरे धीरे गिरावट आएगी। अभी कायम तापमान में दो से चार डिग्री सेल्सियस की गिरावट आएगी। अभी राज्य के विभिन्न जिले में न्यूनतम तापमान 16 से 18 डिग्री सेल्सियस के बीच चल रहा है। मंगलवार से पूरब दिशा से आ रही हवा का बहाव थोड़ा कम होगा। वहीं आसमान से बादल छंटने के बाद रात के तापमान में धीरे धीरे गिरावट आएगी। मौसम केंद्र के वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने बताया कि इसके बाद राज्य में न्यूनतम तापमान 12 से 14 डिग्री सेल्सियस के बीच पहुंचेगा। जैक कर्मी धरना पर दसवीं बारहवीं बोर्ड परीक्षा आयोजन कार्य पूरी तरह बाधित। लंबित वेतन का मांग को लेकर झारखंड एकेडमिक काउंसिल के कर्मी सोमवार को धरना पर बैठ गए। इसके बाद दसवीं बोर्ड और बारहवीं की परीक्षा आयोजन का कार्य पूरी तरह से बाधित हो चुका है। साथ ही नौवीं और ग्यारहवीं की परीक्षा का भी काम नहीं हो पा रहा। इससे लाखों छात्रों के सामने विकट स्थिति उत्पन्न हो गई है। मालूम हो कि जैक अध्यक्ष एवं उपाध्यक्ष की नियुक्ति नहीं होने पर लगभग तीन माह से कर्मियों को वेतन नहीं मिल पा रहा है। झारखंड के कस्तूरबा स्कूल में पहली बार होगी अस्थायी नियुक्ति। राज्य में हाई स्कूल व प्लस टू विद्यालय में शिक्षकों की नियुक्ति के लिए नियमावली को विभागीय स्तर पर सहमति मिल गई है। शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने रविवार को चार शिक्षक नियुक्ति नियमावली को सहमति दे दी है। इसके साथ ही विभाग ने चारों नियमावली वित्त, विधि व कार्मिक विभाग को भेज दी है। विभाग द्वारा प्राथमिक से लेकर प्लस टू स्कूल विद्यालय शिक्षक तक की नियुक्ति में बदलाव किया जा रहा है। बता दें, कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय और मॉडल स्कूल में नियुक्ति के लिए फिर नियमावली बनाई गई है। राज्य गठन के बाद पहली बार इन दोनों विद्यालयों में शिक्षकों की नियुक्ति के लिए नियमावली बनाई गई है। एकलव्य आवासीय विद्यालय के निर्माण स्थल पर उत्पात। शिलागाई में अमर शहीद वीर बुद्धू भगत के स्मारक स्थल के निकट एकलव्य आवासीय विद्यालय के निर्माण के विरोध में विभिन्न आदिवासी संगठनों ने मोटरसाइकिल जुलूस निकाला। मांडर के मुडमा जतरा टांड से शुरू हुआ यह जुलूस मांडर से बीजूपड़ा चान्हो होते हुए शिलागाई की ओर रवाना हुआ।
जुलूस में सैकड़ों की संख्या में लोग शामिल थे। बता दें, मोटरसाइकिल सवार सभी लोग सिलागाई पहुंचे। भीड़ में शामिल लोगों ने कार्यस्थल पर जमकर उत्पात मचाया। करीब 1600 मीटर में बने बाउंड्री वाल तोड़ दिया। वहीं कार्य में लगे चार मिक्सर मशीन व तीन पानी टैंक को भी फूंक दिया। झारखंड में पहली से पांचवी कक्षाओं के लिए भी शीघ्र खुलेंगे स्कूल। राज्य में पहली से पांचवी कक्षाओं के लिए भी स्कूल शीघ्र खुल सकते हैं। इसमें सरकारी एवं निजी दोनों प्रकार के स्कूल शामिल हैं। बता दें, मुख्यमंत्री hemant Soren की अध्यक्षता वाली झारखंड आपदा प्रबंधन प्राधिकार की होने वाली अगली बैठक में इस पर स्वीकृति मिल सकती है। इसकी बैठक इसी माह आयोजित होने की उम्मीद है। मुख्यमंत्री hemant Soren ने निचली कक्षाओं के लिए स्कूल खोलने की अनुमति मिलने के संकेत दिए हैं। उन्होंने एक कार्यक्रम में कहा कि स्कूलों के संचालन हेतु संक्रमण की स्थिति बनाए रखते हुए चरणबद्ध तरीके से विद्यालयों में पठन पाठन प्रारंभ करने का प्रयास किया जा रहा है। निकट भविष्य में प्राथमिक कक्षाओं के लिए भी स्कूल खुलेंगे। एक दिसंबर को मिल सकती है रिम्स को डीएसआईआर की मान्यता। राज्य में सबसे अधिक स्वास्थ्य संबंधी रिसर्च का काम रिम्स में ही होता है। हर साल रिम्स में रिसर्च होते रहते हैं, पर अब तक रिम्स के पास department of science and industrial research DSIR की मान्यता नहीं मिली थी, पर एक दिसंबर को रिम्स को डीएसआईआर से मान्यता मिल सकती है। इसकी मान्यता को लेकर रिम्स निदेशक डॉक्टर कामेश्वर प्रसाद ने बताया कि मान्यता मिले इसके लिए दो बार department of science and industrial research विभाग में जाकर सभी प्रक्रियाएं पूरी कर ली है। बिरसा मुंडा उत्कृष्ट विधायक सम्मान से भाजपा एमएलए सम्मानित। झारखंड के राज्यपाल रमेश बैस ने सोमवार को बिरसा मुंडा उत्कृष्ट विधायक सम्मान से भाजपा विधायक रामचंद्र चंद्रवंशी को सम्मानित किया। इस अवसर पर तीरंदाज कोमलिका बारी, अंकिता भगत और क्रिकेट खिलाड़ी इंद्रानी राय को भी सम्मानित किया गया। बता दें, झारखंड विधानसभा के इक्कीसवें वर्षगांठ समारोह विधानसभा परिसर में ही आयोजित किया गया। इस अवसर पर राज्यपाल ने कहा कि विधानसभा की कार्यवाही से आम जनता को काफ़ी अपेक्षाएं रहती है। फ्लिपकार्ट पर भी मिलेंगे पलाश के प्रोडक्ट। झारखंड में सखी मंडल की बहनों को उद्यमिता से जोड़ने के लिए सीएम hemant Soren द्वारा की गई पलाश ब्रांड की शुरुआत रंग ला रही है। अब पलाश ब्रांड के सभी उत्पादों की बिक्री जल्द ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म अमेजन एवं फ्लिपकार्ट के जरिए होगी। इससे करीब दो लाख ग्रामीण महिलाओं को भी सशक्त आजीविका उपलब्ध हो सकेगा। फिलहाल पलाश ब्रांड के तहत करीब साठ से ज़्यादा उत्पाद बाजार में बिक्री के लिए उपलब्ध हैं। झारखंड में कोरोना के ग्यारह नए केस मिले हैं, जबकि दस मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। झारखंड में कोरोना के कुल एक्टिव केस की संख्या एक सौ पैंतीस है। भारत में चौरासी सौ अट्ठासी नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या एक लाख तेरह हज़ार सात सौ चौहत्तर है।
खिलाड़ियों का भविष्य खतरे में, झारखंड महिला व पुरुष टीम पर लगा प्रतिबंध। झारखंड फुटबॉल संघ के अध्यक्ष नजम अंसारी व महासचिव गुलाम रब्बानी के बीच चल रहे शीत युद्ध के कारण अखिल भारतीय फुटबॉल संघ ने झारखंड पुरुष व महिला टीम पर प्रतिबंध लगा दिया है। बता दें, इस प्रतिबंध के कारण झारखंड पुरुष टीम संतोष ट्रॉफी व महिला फुटबॉल टीम को नेशनल चैंपियन में भाग नहीं ले पाएंगी। इस प्रतिबंध के कारण प्रदेश के खिलाड़ियों का भविष्य भी दांव पर लग गया है। बता दें, दोनों के बीच वर्चस्व की लड़ाई का ही परिणाम रहा कि दोनों ने अलग अलग टीम नेशनल टूर्नामेंट के लिए भारतीय फुटबॉल संघ के पास भेजी थी। प्रशांत बोस, उनकी पत्नी शीला समेत छह माओवादी रांची जेल भेजे गए। प्रशांत बोस समेत छह माओवादियों को रांची के बिरसा मुंडा केंद्रीय कारा जेल भेज दिया गया है। बता दें, प्रशांत बोस के साथ उनकी पत्नी व central committee member Sheila Marandi, Virendra Hansda, Raju Tudu, Krishna व गुरुचरण बोदरा को रांची जेल भेजा गया। बता दें, सोमवार की दोपहर भारी सुरक्षा के बीच सभी को सरायकेला जेल से रांची केंद्र कारा भेजा गया। जैक कर्मियों की अनिश्चितकालीन हड़ताल स्थगित। झारखंड एकेडमिक काउंसिल के अधिकारियों व कर्मचारियों को पिछले तीन महीने से वेतन का भुगतान नहीं किया गया है। वेतन के अभाव में कर्मियों की माली हालत खराब हो गई है। स्थिति को देखते हुए सोमवार से जैक कर्मियों की अनिश्चितकालीन हड़ताल शुरू हुई थी। जैक कर्मी जैक भवन के प्रवेश द्वार पर धरने पर बैठे हुए थे, लेकिन शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो के आश्वासन के बाद जैक कर्मियों ने हड़ताल स्थगित कर दी है। आपको बता दें कि जैक अध्यक्ष और उपाध्यक्ष का पद खाली रहने के कारण आठवीं से बारहवीं की परीक्षा और वित्तीय मामले से जुड़े कार्य प्रभावित हो रहे हैं। इससे करीब 24 लाख विद्यार्थी प्रभावित हो रहे हैं। मानव तस्करी की शिकार हुई चार बेटियां, बाल अधिकार संरक्षण आयोग में सुनाएगी फैसला। ट्रैफिकिंग के खिलाफ मुखर हुई झारखंड की चार बेटियां एक दिन के लिए राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग के अध्यक्ष व सदस्य बनेंगी और फैसला सुनाएंगी। बता दें, महिला बाल विकास मंत्रालय भारत सरकार की पहल पर ट्रैफिकिंग की शिकार बालिकाओं को यह अधिकार दिया गया है। सभी बालिकाओं को महिला बाल विकास मंत्रालय भारत सरकार एवं राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग की ओर से आयोजित आज़ादी के महोत्सव कार्यक्रम में हिस्सा लेने के लिए दिल्ली आमंत्रित किया गया है। कोरोना वैक्सीन के रजिस्ट्रेशन के नाम पर साइबर अपराधी कर सकते हैं ठगी, सीआईडी का अलर्ट जारी। कोविड टीकाकरण के रजिस्ट्रेशन के नाम पर साइबर अपराधी ठगी कर सकते हैं। इससे संबंधित रिपोर्ट केंद्रीय गृह मंत्रालय के अधीन cyber crime coordination centre threat analysis unit ने तैयार की है। बता दें, झारखंड पुलिस मुख्यालय को भी रिपोर्ट भेजी गई है। इसके बाद सीआईडी मुख्यालय ने सभी जिलों के एसपी को अलर्ट किया है। इसके साथ ही इस तरह का मामला सामने आने के बाद आवश्यक कार्रवाई का निर्देश दिया गया है।
झारखंड की अड़सठ पॉइंट सात सात प्रतिशत भूमि की गुणवत्ता हुई खराब। पूरे देश में झारखंड की भूमि सबसे अधिक खराब हो रही है। यहाँ की जमीन बंजर होती जा रही है। इसका मुख्य कारण भूमि का क्षरण बताया जा रहा है। बता दें, झारखंड में करीब चौवन पॉइंट आठ जीरो लाख हेक्टेयर भूमि बंजर होने की ओर है। यह कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का अड़सठ फीसदी है। राज्य का कुल क्षेत्रफल उनासी पॉइंट सात एक लाख हेक्टेयर का है। पूरे देश में झारखंड की स्थिति सबसे खराब राज्यों में टॉप पर है। इसरो से जारी ताज़ा रिपोर्ट में इस बात का जिक्र किया गया है। रांची सेंट्रल जेल में फांसी से झूलता मिला कैदी। बिरसा मुंडा केंद्रीय कारा होटवार में शनिवार की रात करीब नौ पैंतालीस में अपहरण, हत्या और आर्म्स एक्ट के आरोपी न्यायिक बंदी वीरेंद्र उर्फ वीरेंद्र मुंडा बत्तीस वर्षीय ने फांसी लगाकर आत्महत्या कर ली। वहीं उसके पैर पर बॉल पेन से लिखा हुआ था कि जेलर ने मुझे मर्डर किया है। दूसरी ओर जेलर नसीम का कहना है कि वह मानसिक रूप से बीमार था, वह कुछ भी कर सकता है। उधर मृतक का मजिस्ट्रेट के समक्ष पुलिस ने पंचनामा किया। गढ़वा उपायुक्त राजेश कुमार पाठक की अध्यक्षता में कोविड नाइन्टीन टीकाकरण एवं आपका अधिकार आपकी सरकार आपके द्वार समीक्षात्मक बैठक आयोजित की गई। बैठक में उपायुक्त ने टीकाकरण तथा आपके अधिकार आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम के विभिन्न बिंदुओं पर विस्तार से चर्चा की। उपायुक्त ने जिले में चल रहे टीकाकरण में अधिकतम लोगों को आच्छादित करने हेतु सभी जिला स्तरीय पदाधिकारी एवं सभी प्रखंड विकास पदाधिकारी को आवश्यक निर्देश दिए। कुछ प्रखंडों में टीका एक्सप्रेस वैन के माध्यम से लोगों का टीकाकरण कराने का निर्देश भी दिया गया। धन्यवाद।